चोर चपरासी। दीमापुर नाम के गांव में कालू नाम का एक लड़का रहता था, जो बहुत ही कम पढ़ा लिखा था और कुछ काम ना करने के कारण अपने पिताजी से गाली सुनता रहता था। एक दिन उसके पिता रमाकांत ने कहा,
बस मुफ्त में बैठ के रोटियां तोड़ो, काम धंधा तो कुछ करना है नहीं। एक पांडे जी का लड़का है, काम करके अपने बाप को पैसा देता है, और एक तू है नालायक ही रह गया।
ये बात कल्लू को बहुत बुरी लगी। वह बोला, कोशिश तो कर ही रहा हूं ना, हर जगह फॉर्म भी डाल रहा हूँ, कहीं से कुछ खबर नहीं आई तो इसमें मैं क्या करूं?
तो ऐसा ही पड़ा रहा।
ऐसा बोलकर रमाकांत वहां से चला जाता है और कल्लू भी गांव की ओर निकल लेता है। कल्लू का एक दोस्त था जिसका नाम था बिट्टू। बिट्टू भी कुछ खास पढ़ा लिखा नहीं था। रास्ते में जाते वक्त उसकी मुलाकात बिट्टू से हो जाती है तो बिट्टू बोलता है, कैसे हो कल्लू भाई, बहुत जल्दी में लग रहे हो। अरे क्या जल्दी, बस कुछ मन ठीक नहीं लग रहा है यार। अरे भाई, मेरी भी तो नौकरी नहीं हो रही है, फॉर्म तो मैंने भी डाला है। यह सुनकर कल्लू कुछ सोचता है, फिर बोलता है, आ, कौन सी पोस्ट का फॉर्म डाले हो भाई? आ, क्लर्क का यार। वो तो मैंने भी भरा है, देखते हैं कब रिप्लाई आती है। दो महीने बीत गए हैं, खबर नहीं आई यार अभी तक। इसके बाद उसके अगले दिन एक पोस्ट मास्टर उस गांव में आता है। तभी कल्लू वहां आकर बोलता है, भैया देखिए मेरे नाम का कुछ फॉर्म आया है क्या? नहीं, किसी बिट्टू के नाम की आई है। इसके बाद कल्लू मन ही मन सोचता है, अरे मेरा नाम नहीं आया लेकिन बिट्टू का नाम आ गया। अगर ये खत उसके हाथ लग गई तो उसको तो नौकरी मिल जाएगी। नहीं नहीं, मैं ही ले लेता हूँ। अरे बिट्टू मेरा खास दोस्त है, आप ये खत मुझे दे दीजिए, मैं उसे दे दूंगा। इसके बाद पोस्ट मास्टर वो खत उसे दे देता है और कल्लू लेकर उस खत को फाड़ देता है। ऐसे ही कुछ दिन चलते रहा। एक दिन उस गांव में फिर एक बार पोस्ट मास्टर आया। तब गांव में कल्लू नहीं था। तभी बिट्टू ने देखा और उसके पास गया। अरे भाई, ये कल्लू कौन है? उसके नाम की खत आई है। इसके बाद बिट्टू वो खत ले लेता है और कल्लू को बिन बताए ही वो खत को फाड़ देता है।
इसके बाद एक दिन दोनों एक ऑफिस में मिलते हैं। दोनों ही चपरासी की नौकरी कर रहे होते हैं। तभी बिट्टू ने बोला,
अरे कल्लू, तू यहाँ?
<laughs> बिट्टू तुम यहाँ?
कहता था ना तुम्हें चपरासी की ही नौकरी मिलेगी।
हाँ तो तुम्हें कौन सी सरकारी नौकरी मिल गई है?
देख कल्लू, तू हमेशा मुझसे लड़ता रहता था, इसलिए उस दिन जो तेरे नौकरी के लिए खत आई थी ना, उसे मैंने फाड़ दिया।
क्या तूने फाड़ दिया?
मैं भी कौन सा तुम्हें दिया था तुम्हारी खत, मैं भी तो तुम्हारी जो आई थी खत उसे फाड़ दिया था। क्या?